स्वागत है आप सभी लोगों का। आज से हम लोग विज्ञान विषय स्टार्ट करने वाले हैं। विज्ञान विषय में ये सारे प्रश्न वन लाइनर प्रश्न हैं जो बार-बार आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो चलिए बिना कोई देर किए आज से हम लोग सुपर फास्ट रिवीजन स्टार्ट करते हैं अपने विज्ञान विषय का। देखते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है, जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान के जनक कौन हैं? तो जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान के जो जनक हैं दोनों एक ही हैं, जिनका नाम है अरस्तु। अरस्तु कौन है? जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान के जनक हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? तो जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग लैमार्क और ट्रेबिरेनस ने किया था। तो ट्रेबिरेनस कहाँ के थे? जर्मनी के थे। लैमार्क कहाँ के थे? फ्रांस के थे। इन दोनों लोगों ने जीव विज्ञान इस शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था। और जीव विज्ञान के जनक कौन हैं? हमारे अरस्तु हैं। इस चीज़ को आप ऊपर पढ़ चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैव विकास को सबसे पहले किसने समझाया था? तो जैव विकास को सबसे पहले इन्हीं लैमार्क ने समझाया था, जो कि फ्रांस के वैज्ञानिक थे। तो फ्रांस के वैज्ञानिक लैमार्क ने जैव विकास को सबसे पहले समझाया था। चलिए हम लोग यहाँ पर कुछ जनक को याद कर लेते हैं। चिकित्सा विज्ञान के जनक कौन है? चिकित्सा विज्ञान के जनक हिप्पोक्रेटस हैं। इस चीज़ को आप याद रखिएगा, हिप्पोक्रेटस चिकित्सा विज्ञान के जनक हैं। वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? वनस्पति विज्ञान के जनक थियोफ्रेटस हैं। थियोफ्रेटस का नाम याद रखिएगा, वनस्पति विज्ञान के जनक हैं। और रसायन विज्ञान के जनक कौन है? रसायन विज्ञान के जनक लेवेजियर हैं। तो लेवोजियर रसायन विज्ञान के जनक हैं। इन तीनों लोगों का नाम याद रखिएगा, रसायन विज्ञान लेवोजियर, वनस्पति विज्ञान थियोफ्रेटस, चिकित्सा शास्त्र हिप्पोक्रेटस। तीनों लोगों का नाम आपको याद रखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। मानव का विकास, मानव का इतिहास, परंपराओं से संबंधित जो विषय का अध्ययन किया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग हिप एंथ्रोपोलॉजी कहते हैं। तो एंथ्रोपोलॉजी में हम लोग क्या पढ़ते हैं? मानव का विकास पढ़ते हैं, मानव का इतिहास पढ़ते हैं, मानव की परंपराओं से संबंधित सारी चीज़ों का अध्ययन एंथ्रोपोलॉजी में करते हैं। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। गैसों के विसरण का नियम किसने दिया था? तो गैसों के विसरण का नियम ग्राहम बेल ने दिया था। तो ग्राहम साहब ने गैसों के विसरण का नियम दिया था, याद रखिएगा, ग्राहम ने गैसों के विसरण का नियम दिया था। आगे बढ़ते हैं। ग्रहों की गति का नियम किसने दिया था? तो इसको हम लोग बहुत बार पढ़ चुके हैं, physics में भी ये पढ़ते हैं कि ग्रहों की गति का जो नियम होता है जॉन केपलर ने दिया था। ग्रह किस दिशा में घूमते हैं उस सारी चीज़ों का नियम जो था वो जॉन केपलर ने दिया था। आगे एक महत्वपूर्ण समीकरण है जिसका नाम है ई बराबर M C square, E for energy, M for आपका द्रव्यमान होता है और सी होता है प्रकाश की चाल। तो ई बराबर एम सी स्क्वायर का समीकरण किसने दिया था? ये महत्वपूर्ण समीकरण आइंस्टीन ने दिया था। तो ऊर्जा को द्रव्यमान में परिवर्तित करने का ये समीकरण है, इसको आइंस्टीन ने दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं।
जड़त्व का नियम की खोज किसने की थी? तो जड़त्व का नियम हम लोग जानते हैं, जब कोई वस्तु स्थिर होती है तो वह स्थिर स्थिर ही रहती है, और जब कोई वस्तु गतिमान होती है तो वह गतिमान ही रहती है जब तक उस पर कोई बल लगाकर उसकी स्थिति में परिवर्तन ना किया जाए। तो यही जड़त्व का नियम है। और यह जड़त्व का नियम किसने दिया था? गैलीलियो ने दिया था। तो जड़त्व का नियम किसने दिया? गैलीलियो ने दिया है। आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया? तो ये प्रमुख नियम किसने दिया था? न्यूटन ने दिया था। न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्राकृतिक वरण का सिद्धांत किसने दिया? तो प्राकृतिक वरण का सिद्धांत डार्विन ने दिया था। प्रकृति अपने हिसाब से चीज़ों का चुनाव करती है, ये सिद्धांत किसने दिया? ये सिद्धांत डार्विन ने दिया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला हमारा प्रश्न है, उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था? तो उत्परिवर्तन का जो सिद्धांत था ह्यूगो डी व्रीज ने दिया था। तो ह्यूगो डी व्रीज ने उत्परिवर्तन का सिद्धांत दिया था। इस चीज़ को आप रट लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया? तो ये अभी हम ऊपर पढ़ चुके हैं, प्राकृतिक वर्ण। प्राकृतिक वर्ण को ही हम लोग नेचुरल सिलेक्शन कहते हैं। वही सिद्धांत किसने दिया था? डार्विन ने दिया था। तो डार्विन ने नेचुरल सिलेक्शन अथवा प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत दिया था। इसी का दूसरा नाम भी है विकास का सिद्धांत। तो विकास का सिद्धांत ये किसने दिया था? ये चार्ल्स डार्विन ने दिया था। तो एक ही प्रश्न को तीन तरीके से यहाँ पर पूछा गया है, चाहे आपको विकास का सिद्धांत कहे, चाहे नेचुरल सिलेक्शन कहे, चाहे प्राकृतिक वर्ण कहे, इन तीनों का जो आंसर होगा वो चार्ल्स डार्विन ही होगा। आगे बढ़ते हैं। अनुवांशिकी के जनक किसे माना जाता है? तो जो अनुवांशिकी के जनक हैं उनका नाम है ग्रेगर जॉन मेंडल। तो ग्रेगर जॉन मेंडल अनुवांशिकी के जनक माने जाते हैं। और इस मेंडल साहब ने अपना जो प्रयोग किया था ये किस प्रकार के पौधे पर किया था? तो मटर के पौधे पर यह प्रयोग किया था। इसको बहुत ही डिटेल में हाई स्कूल की किताब में पढ़ाया जाता है कि ग्रेगर जॉन मेंडल ने मटर के जो मटर का पौधा होता है उस पर किस प्रकार अपने प्रयोग किए थे। तो अनुवांशिकी के जनक कौन है? मेंडल साहब हैं। इसको आप ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी शब्द सबसे पहले किसने कहा था? तो जो अनुवांशिकता का विज्ञान है उसमें अनुवांशिकी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था डब्ल्यू वॉटसन ने। तो डब्ल्यू वॉटसन ने सबसे पहले अनुवांशिकी शब्द का प्रयोग किया था अनुवांशिकता के विज्ञान के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अनुवांशिकी कहाँ पर उत्परिवर्तित होती है, यानी किससे उत्परिवर्तित होती है? तो जो अनुवांशिकी उत्परिवर्तित होती है वो क्रोमोसोम के द्वारा उत्परिवर्तित होती है। यानी अनुवांशिकी का जो कारण होता है वो क्रोमोसोम होता है, जिसमें गुणसूत्र और जीन शामिल होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जीन शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? तो जीन शब्द का सबसे पहले प्रयोग जोहानसन ने किया था। जोहानसन के नाम पर इसका नाम जीन पड़ा है, जीन फॉर जोहानसन। इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। जीन शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? जोहानसन ने किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं।
जीन कहाँ पर उपस्थित होते हैं? तो जीन हमारे गुणसूत्रों में उपस्थित रहते हैं। तो गुणसूत्रों में जीन पाए जाते हैं और जीन शब्द का सबसे पहले प्रयोग जोहानसन ने किया था। अनुवांशिकी उत्परिवर्तित कहाँ से होती है? क्रोमोसोम के द्वारा होती है। आगे एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है जो कि जीन से ही संबंधित है। उस सिद्धांत का नाम है एक जीन एक एंजाइम। एक जीन एक एंजाइम, ये सिद्धांत किसने दिया था? बीडल और टैटम ने दिया था। तो बीडल और टैटम ने एक जीन एक एंजाइम का सिद्धांत दिया था। आगे बढ़ते हैं, खून का रंग कैसा होता है? खून का रंग होता है लाल। लाल रंग क्यों होता है? क्योंकि हमारे खून में, हमारे ब्लड में हीमोग्लोबिन पाया जाता है। तो हीमोग्लोबिन पाए जाने के कारण हमारे रक्त का जो रंग होता है वो लाल होता है। इस चीज़ को आप ध्यान में दीजिएगा। और यहाँ पर जो हीमोग्लोबिन हमारे रक्त में पाया जाता है, इसमें एक तत्व पाया जाता है। तो हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है ये भी पूछा जा सकता है। तो हीमोग्लोबिन में आयरन पाया जाता है, जिसे हम लोग लोहा भी कहते हैं। तो हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाला जो तत्व है वो आयरन है और हीमोग्लोबिन के ही कारण खून का रंग कैसा होता है? लाल होता है। ये सारे वन लाइनर प्रश्न हैं जिसको आप एक या दो बार वीडियो देखकर रट लीजिएगा, क्योंकि पूरे विज्ञान के जो यहाँ प्रश्न कराए जाएंगे इन्हीं में से कोई ना कोई प्रश्न आपकी परीक्षा में अवश्य मिलेगा। तो आज के लिए हम लोग बस इतने ही क्वेश्चन रखते हैं। इसके आगे के क्वेश्चन को हम लोग अपने अगले लेक्चर में सॉल्व करेंगे। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।